हेलो बहाई, मैं हूँ अजे और आज हम बात करेंगे बाइक चलाने को लेके तो बहाई यह हमारा डेवन है तो इसमें हम छोटी से लेके बड़ी चीजे को सब को कबर करेंगे तो बहाई एक बात पहले कि जितना जरूरी बाइक को सीखना है उतना जरूरी ही बाइक के बारे में जानना भी है तो भई छोटी छोटी चीज़े अगर आप बाइक के बारे में जान लोगे तो वो आपको help करेगी बाइक चलाने को लेके तो भई ज़्यादा time waste ना करते वे आगे सुरू करते हैं और जानते हैं, बाइक के बारे में कुछ बेसिक चीज है, जो आपको बाइक चलाने में मदद करने वाली है, जो बहुत ही ज़्यादा helpful होने वाली है, आपके लिए गैरंटेड, तो भाई, आगे चलते वे, सबसे important जो चीज आती है, पहले नमबर में, वो है भाई, on-off करने क यह बेसिक चीज है, यह सब को पता होती है, कि कैसे हमने on करना है, कैसे हमने on करना है, बट भाई, इसमें main चीज क्या होती है, जो नहीं बिंगनर्स हैं, जिनको नहीं पता है, उनको बता दूँ कि, बाइक में यहापे इंडिगेट्स आते हैं, यह वाले, आपको दिख रह हैं, लाइट का इसलिए नहीं जल रहा है, क्योंकि अभी बाइक स्टार्ट नहीं है, अदर्वाइस यह भी जलेगी, तो न्यूटन भाई, सबसे इंपोर्टन भोता है, यह न्यूटन, इसको चक करना बहुत जरूरी है, जब आप नहीं नहीं हो, और आप देख रहे हो कि बाइक न्यूटन नहीं है, तो पहले उसको बाइक स्टार्ट नहीं होगी, अगर सेल्फ बाइक है, तो फिर भी एक सेकंड के लिए आप कर लोगे, लेकिन किक वाली में नहीं करोगे, और एक्सिडेंट होने का चांस है, क्योंकि जितनी जोर से आप किक करोगे, यह बाइक स्टार्ट करते हो, तो यह इंडिगेट करेगा कि आपका स्टैंड उपर है कि नहीं है, ताकि आप गिरना जाओ, तो भाइक इसको भी देख लेना, जैसे भाइक आभी मैं उपर करूँगा, देखना लाइट चली जाएगी, यह चलीगी, तो भाइए यह न्यूटन का ज्य यह अभी लो भीम पर है, इसको ऐसे करोगे तो यह हाई बीम पर सट हो जाएगा, ठीक है भाइ, यही कुछ बेसिक चीची होती है, इधर गेर होते हैं, यह आपको पता ही होगा, हाना फास्स, सेकंड, थर्ड, फॉर्ट, सबसे आगई यह न्यूटन होता है, फिर पीछे ड हमारा भाई कलच होता है, जो मोस्ट इंपोर्टन चीज है, जितना जरूरी बाई के बारे में जानना है, तो अगर आप बाईक सीखना चाते हो, तो इसका यूज आपको बहुत जरूरी है जानना, तो भाई, अवर बस यही गिनी-चूनी चीजे होती है, जो बाईक में भाई, बस यही कुछ गिनी-चीजे हैं, जो हमें ध्यान रखनी होंगी भाई, तो भाई, चलो शुरू करते हैं अब, तो भाई, हमें डेवन में क्या पता होना जरूरी है, जैसे मैं एक बिगनर हूँ, तो मुझे यह पता होना चीए, कि मुझे बाईक को कैसे होन करना है, जो इंडिगेट्स आ रहे हैं, वो किस-किस चीज के इंडिगेट्स आ रहे हैं, हाना उन चीजों के बारे में जानना जरूरी है, यह बटन से इनका क्या यूज है, यह मैंने आपको भाई, सारा क्लियर कर दिया है, ऐसे कोई मित नहीं है, बस इसका गेर वाले का ध्यान जर कर सकते हो, पाउं से, अगर बाई आगे डेरेक्ट चलते जा रही है, पैदल मला पाउं से खीच के, तो महले वो न्यूटन है, अगर रुक रही है, तो बड़ा सा मूब करने के बाए रूक रही है, तो आप गेर को आगे सिप्ट करके डाउन कर सकते है, और जिन भाईयों क वो न्यूटन होता रहेगा, या गेर छोटा होता रहेगा, बस भाई, इतनी ही जानकारी है, इस बेसिक चीज़ को लेके, कि जो बाईक के बारे में हमें जाननी होती है, कहां पे हमारा कलच है, कहां पे हमारी ब्रेक है, कहां पे हमारा गेर है, ये दो चार चीज़े होती है जानने के लिए बाकी भाई एक बार मैं आपको बैट के प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि बाईक स्टार्ट कैसे करनी है गेर कैसे डालना है कलरुग का यूज का यूज की वीडियो में तो भाई जैसे आप देख रहे हैं कि मैं बाईक की उपर आगे हूँ तो अब आपक यह को practically बताता हूं कि आपको कैसे चख करना है कि गाड़ी गेर में है कि नहीं जैसे भई मैंने ओन कर दिया और हमारी अभी गेर में नहीं ठीक है भई देखो मैं स्टार्ट करके दिखाऊं नहीं होती है नहीं होगी क्योंकि गाड़ी गेर में एक option होता है भई कि आप अगर जैसे आपकी गाड़ी में अगर सेल है तो आप ना इसको क्लेज को ऐसे दबाऊएंगे और इसको हल्का दफ़ो स्टार्ट हो जाएगी पहला तरीका तो यह होता है और दूसरा तरीका है आपको कैसे पदा करना है कि आपकी नहीं है है तो उटकें नहीं पाइक को आगे पीछे धुके एटक गी न और यहाई पीछे भी अब आगे नहीं जा रही में अपके नहीं मैं जूब लेकिन अब लगाइक करने सेम में डालता हूं मैंने याल से भी अब मैं इसको पिछे करता हूं नहीं होईगी देखो अटक गी ना आगी भी करता हूं देखो वही ब्रेक ने लगा रहा भाई खुद ही अटकती है तो भाई दूसरा तरीका यह है कि जिससे आप पता कर सकते हो कि गेर में है कि नहीं है उसके वाद निकालो अगर आपकी लोगे नहीं होगे और सबसे इंपोर्टेंट भाई तीसरी बात जो बहुत बड़ा नुकसान कर सकती है आपका भाई यह की कह है अगर आपने इसको किया ना तो भाई आगे जानने के चांसे से देखो भाई और मैं तो धीरे कर रहा हूं भाई क्योंकि मुझे पता है कि मैं कितनी तेज गिरोंगा लेकिन भाई आप लोग मत करना जितनी तेज करोगे बाई खुतनी तेज आगे जाएगी और गिरने के चांसिस हैं सबसे इंपोर्टेंट यह होता है भाई और दूसरी बात भाई यह न्यूटन वाला हमने किलियर कर लिया तीसरी और लास्ट चीज म मैं आपको बता के चल जाता हूँ जो बेसिक है बिल्कुल कलच का यूज कैसे करना हो और पहले गेर में कैसे चलाना है बस बाकि भाई अगला अगली वीडियो में हम कंटीनियू करेंगे पर यह देखते वह जाओ भाई देखो हमने बाई कौन की न्यूटन में नहीं है दे देखो भाई इस्टार्ट होगी कुई घबरानी की बात नहीं है बस रिलाक्स रहो बाइक के ओपर बैठो यह भाई कलच होता है ठीक है आपको पता है इसका यूज कितना है जितना आपने कलच दबाके धीरे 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 छोड़ोगे उतनी भाई रेस भी देनी है जितना क कलाच को छोड़ूंगा ना एकदम से तो यह बंद हो जाएगा रेस नहीं देता देखो भाई मैं ठीक है यह रेस है यह नहीं दूँगा तो मैं बंद हो जाएगी देखो भाई हो गए न यहीं होता है बाई गेट को निकाला यह नहीं करने के गलती यह तो फिर भाई आगर आ मैं आप लोग ने दीरे धीरे देखू कलाज मैंने छोड़ा वाइक वाइबडरेट करने लगी अगे बढ़ने लगी दिхालकी रेस भी दे देरों कि मैं बढूनों बरावर देखू September वाई अब अता हो सकता हुआ कितना पिर भाई रेस भी देना शुटिः जितना कलाच इतनी से खूड़े धीरे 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 यह आगे बढ़ती गई बढ़ती गई अब बढ़ती गई अब थेखो भाई फो करना लगी न जिल्ट को दूसरी गेर की चर्वत सब किया करना है हमने फाई एक नंपसे नहीं डालना प पिर भी कोई दिकत नहीं हो रही है अभी आपको बढ़ खाबड में ट्राय मत करना भाई यह तो मैं आप जस्ट आपको दिखा रहा हूं कि कैसे आप प्रैक्टिकली चला सकते हो बस उसके लिए कर रहा हूं और भाई हेलमेट जरूर पहनना आप लोगों से यह प्रातना मेरी प्लीज भाई क्योंकि आप बिगनर हो तो भाई गिर सकते हो तो चोट ना लगे ताकि अगली बार जल्दी से सीख सको उसके लिए आपको करना पड़ेगा अब रोकुनी कैसे सबसे इंपोर्टेंट बात ही होती है भाई कई लोग क्या करते हैं ब्रेक मार देंगे तो कलच फ्लेट भाई फुक सकती है ऐसे नहीं करना है हमने क्या करना है सलो करनी है जिसने सलो होगी उसके आथ हमने पहले कलच दबाया उसके आथ हमने रेक मारी और यह गेर डाउन किया और यह बंद हो गई ठीक है भाई उमीद है आप सब को यह बात समझ में आगी होगी मैं अज कैसे चेंज करना है उस चीज के बारे में जानेंगे तो भाई अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी हैल्प मिली हो तो चैनल को सस्क्राइब वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट में जरूर बताना भाई कि आपको क्या दिक्कात आई है क्या नहीं आई है जिसके वेसे हम उसको रिजॉल्व कर सकेंगे अगली वीडियो हम उसके उपर बना सकेंगे तो भाई मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए ध्यान रखेंगे आप अपना ओके